एलो दोस्तों टेकनो नचके को दमाकेदार मोबाल कमपेरजन में आप सब का स्वागत हैं आज यहाँ पर मैं माइक्रो मैक्स इन नोट 2 का इन फिनिक्स नोट 11 के साथ डेटेल में कमपेरजन करने वाला हूँ उम्मीद है वीडियो आपको अच्छे लगेगी बैसे तो मैं आ और ही स्मार्टपॉन के स्पैसिपिकेशन पर एक नजर डाली जीएगा कि एक रड़ कwiąश्फन चिकरों कि एक पर दो क्या झाली पीगा कि एक नचरा कई में माईक्रों करने हैं में आपकों है रहाँ आफलन कि recuper hex कम वाले डिर इा हो बाले दो Tay में अपिर्ण में झाल झाल करैंपड़ करें झाल प्याख लाल कर दो नह और ही खomoूश्हिंग और कि अरिज्दों टे क्सी दे गट टू ganze है कि अरिज्दों सेट侌 कि अर टन गे ऊति दून भास्टी गिर्शनोंटिया कर दो को चाहती। कर दो यंर वातर। कर दो कर दो झाल झाल अगर आपने हमारा दमाकेदार मोबाल कमपेरजन Micromax Innote 2 का Redmi Note 10S के साथ नहीं देखा है तो उपर आई बटन को आप चेक करिएगा वहाँ पर में इस वीडियो का लिंक आपको दे दूँगा अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इन दोनों स्मार्टपॉन में से केस स्मार्टपॉन को केस कंडिसन में परचेच करना चाहिए अगर आप Micromax Innote 2 को First Cell में परचेच करते हो तो इसका प्रैस आपको 12,500 रुपे देखने को मिलता है मेरे हैसाब से इस प्रैस में यह काफी कमाल की डील है यहाँ पर आपको Build Quality और डिजाइन दोनों ही काफी अच्छी देखने को मिल जाते हैं साथी साथ यहाँ पर आपको Gaming Performance इन प्रिक्स Note 11 से काफी अच्छी देखने को मिलती है तो मझें अउम्मीदे वैडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको वैडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिएगा साथी साथ मुमेदा reference जिससे आपको एएसे ही टेग वैडियो को नעटिफीकेशन मिलती रहे हैं आप हमें कमेंट्स करके बिताइएगा कि आपके एकोर्डिंग इन दोनों स्मार्टपॉन में से कौन साइज स्मार्टपॉन वाइबर्थ रहेगा साथी साथ कमेंट्स वोक्स हम अपना फीड़ विया को सेजेशन देना ना भूले तो मिलते हैं किसी और नेक्स ट्रीव डियूम तब तक लिए कीप सपोर्ट कीप लाब